तो चलिए इस बीच एक और बड़ी खबर आपको बताएंगे जो इस वक्त की Breaking News Faridabad से सामने आ रही है। मेयर और SDO में तनातनी की खबर सामने आ रही है। सफाई व्यवस्था को लेकर मेयर भड़की है। बड़ी खबर इस बीच शौचालय की बदतर हालत पर नाराजगी जताई है मेयर ने। तो Faridabad के SDO सुरेंद्र पर दुर्व्यवहार करने का भी आरोप लगाया है। निरीक्षण के दौरान मेयर और SDO के बीच बहस हुई है। निरीक्षण के बीच में ही छोड़कर SDO चले गए और ये तस्वीरें भी आपकी टीवी स्क्रीन पर।
आप अपने घर में ऐसे टॉयलेट साफ करवाओगे?
तो मेयर और SDO के बीच तनातनी की तस्वीरें सुनिए और देखिए।
खट्टर जी, आप अपने घर में ऐसे टॉयलेट साफ करवाओगे जैसे ऐसे ऐसे साफ करवाओगे? आपके घर का टॉयलेट दिखाओ आप, इतना ही साफ है? पब्लिक गंदगी के लिए, पब्लिक गंदगी के लिए। पहले हाथ नीचे रखो। ये सौ रुपए दिखाओ क्या है इसमें? ये खोलिए। ऐसे हम्म आप ये देखो, इसकी रोज सफाई होती है। देखिए देखिए आप तो सफाई कर सफाई करने वाला कैसे सफाई कर रहा है, आप देखिए। स्वच्छ भारत मिशन के तहत Faridabad नगर निगम क्षेत्र के अंतर्गत करोड़ों रुपए खर्च किए गए हैं। साढ़े सात लाख रुपए पर टॉयलेट सेट की लागत से करोड़ों रुपए के शौचालय लगाए गए हैं। और आज जब मेयर सुमन बाला ग्राउंड जीरो पर निरीक्षण करने पहुंची तो देखिए, जब अधिकारियों से उनकी कार्यशैली को लेकर जवाब मांगे जाते हैं तो किस तरह से दुर्व्यवहार किया सड़क के बीच में, पब्लिक के बीच में। मेयर को अधिकारी जो है उन पर आरोप लगाते आए नजर आए कि किस तरह से वो सरकार को बदनाम कर रही हैं। शौचालयों की हालत इतनी बदतर थी कि वहां पर दो मिनट खड़े रहना काफ़ी मुश्किल बन पड़ा था। और जबकि अधिकारी का कहना था कि ये पब्लिक के टॉयलेट है, ये इसी तरह से सफाई होती है। लेकिन बड़ा सवाल ये है कि चालीस पार्षदों का प्रतिनिधित्व करने वाली शहर की प्रथम नागरिक के साथ यदि कोई SDO स्तर का अधिकारी इस तरह भरी सड़क पर दुर्व्यवहार करने का प्रयास कर सकता है तो ऐसे में शहर के आम लोगों की स्थिति क्या होगी, सहज ही समझा जा सकता है। अब देखने वाली बात ये होगी कि जिस तरह से बैरंग लौटना पड़ा मेयर को, क्योंकि SDO वहां से भाग खड़े हुए, जवाब नहीं दे पा रहे थे। वो अपनी जो कार्यशैली थी, जवाबदेही उनकी बनती है, लेकिन वे लगातार मेयर से बहस कर रहे थे। और अब स्थिति ये है कि मेयर आग बबूला होकर इस मामले में आगे कार्यवाही करने की बात कह रही हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि सरकार ऐसे मनमानी करने वाले अधिकारियों पर क्या नकेल कसती है, ताकि अन्य किसी अधिकारी की ये हिमाकत ना हो सके कि वे मेयर जैसे उच्च पद पर आसीन एक व्यक्ति की सरेआम पब्लिक के बीच में उनके साथ दुर्व्यवहार कर सके। और ऐसे अधिकारियों को सरकार क्या सबक सिखाती है। कैमरा पर्सन शिवम के साथ Faridabad से पूजा शर्मा, Janta TV.
तो इस रिपोर्ट के बाद आपके मन में भी तमाम सवाल जरूर पैदा हो रहे होंगे। अब सीधा आपको ले चलेंगे ग्राउंड जीरो पर, जहां पर हमारे सहयोगी पूजा शर्मा जुड़ी हुई है हमारे साथ। पूजा, एसडीओ का इस तरह से बर्ताव एक मेयर के प्रति बड़े सवाल खड़े करता है, और वो भी तब जब आपकी जिम्मेदारी से रिलेटेड आपसे सवाल पूछ लिया जाए।
जी बिल्कुल, देखिए बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण है शहरवासियों के लिए भी कि इस तरह के अधिकारी जो है उनके लिए काम कर रहे हैं, जो पब्लिक के हित में यदि उनसे कोई सवाल पूछा जाए तो वो इस तरह हम इतने नगर निगम सदन का प्रतिनिधित्व करने वाली और मेयर को शहर का प्रथम नागरिक बनने का अधिकार प्राप्त होता है, उनके साथ पब्लिक के बीच में उन्होंने दुर्व्यवहार किया है। क्योंकि देखिए लगभग करोड़ों की लागत से ये शौचालय बनाए गए थे और लगातार मेयर को शिकायतें मिल रही थी कि जो शौचालय है वहां पर पानी के कनेक्शन नहीं है, सीवरेज के कनेक्शन नहीं है और साथ ही साथ जो साफ सफाई पर पैसा खर्च होता है लेकिन साफ सफाई नाम की कोई चीज नहीं है।
हम्म
स्थानीय लोगों को भी परेशानी थी। लेकिन जब मौके पर, पहले तो मैं आपको बता दूं कि मेयर जो है दो तीन दिन से लगातार अधिकारियों से कह रही थी कि वे निरीक्षण करना चाहती हैं, संबंधित अधिकारी उनके साथ चले, लेकिन कोई अधिकारी चलने को तैयार नहीं था। लेकिन जब आज सख्ती से मेयर ने कहा तो एक एसडीओ सुरेंद्र खट्टर उनके साथ जाने को तैयार तो हुए, लेकिन जब वह मौके पर पहुंचे और केवल दो जगह दो सेट शौचालयों का निरीक्षण करवाया तो वहां पर जो हालात थे इतने बदतर थे कि वहां पर दो मिनट कोई व्यक्ति खड़ा नहीं हो सकता। तो मेयर ने सीधे उनसे सवाल किया कि आप इसको सफाई कहते हैं तो आप यहाँ पर खड़े होके मुझे दिखाइए। और इस
पूजा, हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है? चलो पूजा, आपसे संपर्क नहीं हो पा रहा, हम लगातार संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सवालों के घेरे में जरूर आज एसडीओ के इस तरह की कार्यशैली है कि अगर आप किसी चीज के जिम्मेदार हैं और उस जिम्मेदारी को लेकर आपसे सवाल पूछा जाएगा और आप तनातनी करेंगे तो शायद आपकी ये सरासर गलती है। सफाई व्यवस्था को लेकर किस तरह से एसडीओ और मेयर के बीच ये कहा सुनी और तनातनी हुई, आप टीवी स्क्रीन पर देखकर साफ तौर पर अंदाजा लगा सकते हैं। मेयर जब सफाई व्यवस्था का जायजा लेने एसडीओ के साथ पहुंची और एसडीओ से यह सवाल पूछा कि आखिर सफाई के लिए जिम्मेदार कौन है, तो एसडीओ भड़क उठे। और जब आप अपनी जिम्मेदारी पर भड़कते हैं, और वो भी तब जब जो आपको जिम्मेदारी सौंपी गई है उसमें खामियां नजर आती हैं, और वो भी इस तरह की खामियां, और उसके बाद अगर आपका भड़कना शायद नागवार गुजारा होगा। तो तस्वीर आपकी टीवी स्क्रीन पर Faridabad की निरीक्षण के दौरान मेयर और एसडीओ के बीच जबरदस्त बहस हुई है।
आप अपने घर में ऐसे टॉयलेट साफ कराओगे?
एक बार फिर सुनिएगा।
खट्टर जी, आप अपने घर में ऐसे टॉयलेट साफ करवाओगे जैसे
हो रहे हैं सफाई तो क्या और कैसे कैसे बताओ मुझे।
ऐसे ऐसे साफ करवाओगे? आपके घर का टॉयलेट दिखाओ आप, इतना ही साफ है?
ऐसे ये ऐसे नहीं है।
पब्लिक गंदगी के लिए, पब्लिक गंदगी के लिए। पहले हाथ नीचे रखो।
हाँ जी, हाँ जी।
क्या है इसमें?